कि हमारे देश में जहां लोकतांत्रिक व्यवस्था है, जो देश संविधान से चल रहा है और चुनी हुई सरकारें देश को चला रही हैं, और इस व्यवस्था में जेल के अंदर से बैठा हुआ कोई भी व्यक्ति, ए बी सी डी उसका चाहे कोई भी हो, वो व्यक्ति खुलेआम धमकी दे रहा है, तो इसमें कई प्रश्न उठते हैं कि पहले तो उसको मोबाइल फ़ोन कहाँ से मुहैया कराए जा रहे हैं, दूसरा कौन वो अधिकारी हैं जो इनको शरण दे रहे हैं, तीसरा जब इस तरह की घटना हो चुकी है तो उस अपराधी के ऊपर कोई कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है, कानून अपना काम क्यों नहीं कर रहा है, सरकारें अपना काम क्यों नहीं कर रही हैं। और जो अब आप बात कह रहे हैं डी कंपनी और बी कंपनी की, तो ना तो पहले डी कंपनी का कोई ऐसा खौफ था, ये खौफ डी कंपनी का उस समय बनाया गया था, दो चार हत्याएं करके ये खौफ उन्होंने बना दिया था। और अगर वो इतना ही बड़ा गुंडा था, बदमाश था, तो देश छोड़ के क्यों भाग गया? यहाँ रहता ना, देश छोड़ के भागना पड़ा उसको। और अब जो लोग धमकी दे रहे हैं तो वो लोग भी जेल के अंदर धमकी दे रहे हैं, जेल से बाहर निकल के अगर खुल के बोलें तब समझ में आएगा। और दूसरी बात मैं तो ये कह रहा हूँ कि हमारे अमित शाह जी जो ये कह रहे थे कि हमारे देश में गुड गवर्नेंस मॉडल चल रहा है, प्रधानमंत्री जी ये कह रहे हैं कि हम देश को विश्वगुरु बनाने वाले हैं, तो क्या इसी तरीके से देश विश्वगुरु बनेगा जब देश में चुने हुए सांसद, देश के चुने हुए विधायक, देश के चुने हुए जो जनता के प्रतिनिधि हैं, उनकी सुरक्षा की सुनिश्चिति हमारी सरकारें नहीं कर पा रही हैं, तो आम जनता कैसे सुरक्षित रहेगी? आम जनता की सुरक्षा की सुनिश्चिति आखिर कौन करेगा? इस तरीके से तो किसी भी बहन बेटी को, किसी भी बुज़ुर्ग को, किसी भी बच्चे को कोई भी उठा ले जाएगा, कोई भी मार देगा, कहीं हत्या की घटना हो जाएगी, कहीं भी बलात्कार की घटना हो जाएगी और कानून लाचार रहेगा।
लेकिन डॉक्टर साहब ये बताएं कि 28 साल पुराना मामला था ये हिरन वाला, वो मामला सॉर्ट आउट हो चुका है कोर्ट के जरिए, उसके बावजूद जो लॉरेंस बिश्नोई हैं वो Salman Khan का पीछा नहीं छोड़ रहे हैं।
देखो साहब, मैं आपको क्या कह रहा हूँ, इसमें जो मुख्य मुद्दा है वो मुद्दा है गोदी मीडिया का। गोदी मीडिया ज़बरदस्ती इसको हाइप दे रहा है क्योंकि मीडिया के पास कोई मुद्दा नहीं बचा है। मीडिया महाराष्ट्र चुनाव पे बात नहीं करना चाह रहा, मीडिया उत्तर प्रदेश में जो आए दिन क्राइम की घटनाएं हो रही हैं, थाने के अंदर लोगों को मार दिया जाता है, उठा के ले जाते हैं, उनको मार के फर्जी एनकाउंटर दिखा दिए जाते हैं, आए दिन बहन बेटियों की नृशंस हत्या हो जाती है, उनके साथ बलात्कार जैसी जघन्य घटनाएं हो जाती हैं, बेरोजगारी पे मीडिया बात नहीं कर रहा, तो मीडिया इसी तरह के मुद्दे पे बात करेगा कि कहीं किसी गुंडे ने क्या धमकी दे दी, Salman Khan को धमकी दे दी, कहीं पप्पू यादव जी को धमकी दे दी, या फिर मीडिया नए नए बाबाओं के चमत्कार दिखाएगा। आजकल मीडिया बाबाओं के चमत्कार भी खूब दिखा रहा है। तो मीडिया जनता का ध्यान भटका रहा है, डिस्ट्रैक्ट कर रहा है जनता को।
लेकिन डॉक्टर साहब ये भी बात है कि ये धमकी Salman Khan को है पूरे देश के मुसलमानों को डर बैठाने की कोशिश की जा रही है?
नहीं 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 नहीं, देखो साहब, आपने सवाल गलत किया। ना तो ये धमकी Salman Khan को है, ना धमकी देश के मुसलमान को। ये धमकी सीधी सीधी देश की सरकार को है।
हम्म।
सरकार अपना काम ईमानदारी से क्यों नहीं कर रही है? कानून व्यवस्था कहाँ है? शासन प्रशासन कहाँ है? धमकी जो है वो आपकी कानून व्यवस्था को दी जा रही है, धमकी मोदी जी के सिस्टम को दी जा रही है। जो मोदी जी कह रहे हैं कि हमने आतंकवाद जीरो कर दिया है देश में, अब कोई अपराधी अपराधी को डरना पड़ेगा, अपराधी को सोचना पड़ेगा सौ बार। तो अपराधी जब खुलेआम अपराध कर रहे हैं और उनके ऊपर आप कोई कानूनी कार्रवाई नहीं कर पा रहे हैं, वो आए दिन किसी को भी धमका रहे हैं, तो सवाल सरकार से है और कटघरे में इस समय सरकार है और जो परेशान हो रहा है वो आम जनता परेशान हो रही है। देखो अभी त्यौहार का भी मौसम चल रहा है, लेकिन लोगों के बीच में कोई उत्साह नहीं है।
हम्म। लेकिन लॉरेंस का नाम जोड़ दिया गया है हिंदू धर्म से, वो मंदिर से जोड़ रहे हैं, वो राम से जोड़ रहे हैं, वो हिंदुत्व की एक पूरी लहर लेकर चल रहे हैं।
एक बात श्रीमान जी, एक बात आप क्लियर समझ लीजिए, साधु की ना कोई जाति होती है ना कोई धर्म होता है, और इसी तरह अपराधी की भी ना कोई जाति होती है ना कोई धर्म होता है।
हाँ।
चाहे वो दाऊद इब्राहिम, चाहे वो दाऊद इब्राहिम हो, चाहे वो लॉरेंस हो, एक्स वाई जेड कोई भी हो, अपराधी अपराधी होता है।
राम राम बोलते हैं वो, राम राम। हम्म।
अपराधी में जो जाति और धर्म जोड़ने वाले लोग हैं, राम के साथ जोड़ने वाले और कृष्ण के साथ जोड़ने वाले जो लोग हैं, वो लोग पापी हैं, वो लोग संविधान को ना मानने वाले लोग हैं।
हम्म।
हमारा देश भगत सिंह को आदर्श मानने वाला था, हमारा देश अंबेडकर को आदर्श मानने वाला रहा है, हमारा देश नेताजी सुभाष चंद्र बोस को अपना आदर्श मानता था। और अब ये हालात बीजेपी ने कर दिए हैं कि एक अपराधी को आप आदर्श मान रहे हैं, एक अपराधी को आप देश का हीरो बना रहे हैं, एक अपराधी से भगवान की तुलना कर रहे हैं। ये देश का अपमान है, ये हमारे धर्म का अपमान है।
अब हाँ ठीक है। अभी तक हम्म अभी तक गाय को लेकर मॉब लिंचिंग होती थी मुसलमानों की, लेकिन इस बार काले हिरण को मारने के आरोप में Salman Khan निशाने पर हैं और मुसलमान निशाने पर है देश में। काले हिरण भी नहीं बचे।
नहीं नहीं, हम फिर आपसे कह रहे हैं कि ये पब्लिसिटी स्टंट है, मीडिया द्वारा जबरदस्ती बनाया गया स्टंट है।
हाँ हम्म। बिश्नोई समाज पूछता है ना काले हिरण को।
देखिए, एक कोई व्यक्ति किसी समाज का ठेकेदार नहीं होता। पूरा बिश्नोई समाज समझदार है, बिश्नोई समाज को मालूम है कि जो उस समय घटना हुई थी उस घटना में Salman Khan को सजा भी मिल चुकी है, Salman Khan माफ़ी भी मांग चुके हैं।
हम्म।
अब वो घटना ख़त्म हो गई है। ये ज़बरदस्ती का उठाया गया मुद्दा है और इस मुद्दे में कोई दम नहीं है। Salman Khan को जो धमकी दी जा रही है,
अरे जान ले रहे हैं लॉरेंस, जेल के अंदर से जान ले रहे हैं, बाबा सिद्दीकी को मार दिया, सिद्धू मूसेवाला को मार दिया, गोगा मणि को मार दिया, अब नंबर Salman Khan का है।
ऐसे देखिए, सरकार की सरकार की सरकार की नाकामी है ना, इसमें तो कमी सरकार की है। सवाल सरकार से होना चाहिए कि एक अपराधी ऐसा कैसे कर सकता है।
अगर एक अपराधी देश में इतना बेखौफ है और वो भी जेल के अंदर बैठा हुआ, तो इससे ज़्यादा शर्म की बात क्या हो सकती है कि अपराधी तो बेखौफ है और आम जनता परेशान है। देश के जो हमारे सेलिब्रिटी हैं, तो कनाडा से अगर चल रहा है तो हमारी सरकारें कनाडा पे दबाव क्यों नहीं बना रही है?
विदेश से चल रहा है गैंग, विदेश से, कनाडा से चल रहा है। हाँ।
हमारा तो हमारे तो प्रधानमंत्री जी रूस और यूक्रेन का युद्ध रुकवा रहे हैं, हमारे प्रधानमंत्री जी इजराइल फलस्तीन का युद्ध रुकवा रहे हैं, अभी प्रधानमंत्री जी स्पेन, ब्रिटेन और पता नहीं कौन-कौन से देशों में घूम रहे हैं, जाने कहाँ-कहाँ की टेक्नोलॉजी लाने का दावा कर रहे हैं।
हम्म।
एक छोटा सा ये काम नहीं कर सकते मोदी जी। आठ हज़ार करोड़ रुपए का जो देश की जनता के टैक्स से इनको विमान दिया गया है, तो वो विमान सिर्फ क्या पर्यटन के लिए है, क्या सिर्फ सेल्फी खिंचवाने के लिए, क्या सिर्फ फोटोग्राफी के लिए है?
लॉरेंस को लॉरेंस को जेल में सुविधाएँ कौन दे रहा है ये? वो तो कहते हैं कपड़ों से पहचान लेते हैं, मोदी जी कहते हैं।
सरकार दे रही है, गृह मंत्री गृह मंत्री जी सुविधाएं दे रहे हैं और हमारी जनता का टैक्स का पैसा है, टैक्स के पैसे से आप अपराधियों को पाल रहे हैं।
हम्म।
पहले जनता के टैक्स के पैसे से आपने जो तमाम आपके व्यापारी मित्र थे उनको भगा दिया, माल्या भाग गया, नीरव मोदी भाग गया, मेहुल चौकसी भाग गया, वो हमारे देश का लाखों करोड़ों रुपए लेके भाग गए। अब ये अपराधी हैं, वो पाले पोसे जा रहे हैं। बाबा राम रहीम को देख लो, जे, जब चुनाव आता है उससे पहले उसको पेरोल दे दी जाती है, वो चुनाव प्रचार करते हैं। इसी तरीके से ये जो गुंडे बदमाश हैं इनको संरक्षण सरकार ने दे रखा है। सरकार सही दिशा में काम नहीं कर रही है, सरकार भटक गई है, सरकार की डायरेक्शन भटक चुकी है पूरी तरीके से।